ओम सिरी गने साय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 जुलाई सुक्रवार के रासी फल्क के बारे में कि यह दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं क किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल स्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आपका प्रियास आज आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता आपका भाग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रते कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचारधरा की नविन्ता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभीरूची विशेष रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना, जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांती का अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फलसरूप के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्य भार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन, सौंदर्य प्रशादन, आभूशन, आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें की आदर्ट राले माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव है साथि साथ किरोध पर नियंत्रन, एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग, पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा देनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धरमे कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फसकते हैं यात्राओं को भी आज आप टालें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शेर reclaim वली है दोस्तो प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भर पूर मुका मिलेगा और आपके रिष्टे में मजबूत ही आईगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इदर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिष्टे में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में घुसी मिल सकती हैं रोमांटिक आकरसन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेस करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहौल काफी अच्छा रहेगा और वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ति के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ शाथ आज आज आपको अपने व्यवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकार्तमक परिणाम प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, विध्यारतियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तो ब्रहम, भे, वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा, वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है, जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा, स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मानसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें, तनाव को दूर करने के लिए अप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। चमेली का तेल, डही, सफेद मिष्टान तथा एक जोड़ा जनेव मा लक्षमी को आप अरपित करें और इसके बाद मा लक्षमी जी की कपूर तथा देशी गी से आरती उतार कर श्री कनक धारा शुरोत का जाप करें। धन्शुक संपत्ती का वास होगा, मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी। या दोस्तो आप इस प्रकारिश उपायल को अवश्य करें, आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा। दोस्तो मा लक्षमी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै मा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।